S S K study success study में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिए क्लास सेवेंथ का साइंस time and motion का पार्ट टू। motion जान लेते हैं क्या है। The object which continuously change their position is called motion. वो ऑब्जेक्ट जो अपना पोजीशन कंटिन्यू चेंज करता है वह motion कहा जाता है। जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट कुछ समय बाद यहाँ आ जाता है और फिर यहाँ आ जाता है, तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ पर गया, इसका मतलब अपना पोजीशन चेंज किया। हम ये कह सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट motion कर रहा है, ये ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है। Rest, the object which do not change their position are said to be rest. अगर कोई ऑब्जेक्ट रुकी हुई है या अपना पोजीशन चेंज नहीं कर रही है तो हम ये कह सकते हैं कि यह रेस्ट पोजीशन में है। अगर ये ऑब्जेक्ट अपना पोजीशन चेंज कर रही है तो हम कह सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट motion कर रही है। देखिए motion टू टाइप्स का है, slow and fast motion. The object that move slow is called slow motion. बहुत से ऑब्जेक्ट होते हैं जो स्लो motion करते हैं, उन्हें स्लो motion कहते हैं, मूवमेंट उनका स्लो होता है। जैसे बाईसाइकिल का motion, रिक्शा का motion एंड बुलक कार्ट का motion, ये स्लो motion करते हैं, इनकी स्पीड स्लो होती है। And the object that move fast, that move fast is called fast motion. जैसे कार, कार की स्पीड जो होती है या बस या बाइक की स्पीड होती है या बाईसाइकिल की अपेक्षा या रिक्शा की अपेक्षा फास्ट होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि बस या बाइक की जो motion होती है वह फास्ट motion होती है। तो two factor are required to decide the slow and fast motion. Slow and fast motion को डिसाइड करने के लिए टू फैक्टर है। फर्स्ट है distance covered by a body. अब कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी बॉडी कितना डिस्टेंस कवर कर रही है उस पर डिपेंड करता है। और सेकंड है time taken to cover that distance, और इस डिस्टेंस को कवर करने के लिए कितना time लेता है, ये है।
तो सपोज करिए कि एक ऑब्जेक्ट है और वन किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर रहा है हाफ एन आवर में। हाफ आवर्स में अगर ये कवर कर रहा है और दूसरा ऑब्जेक्ट उतना ही डिस्टेंस वन आवर में कवर कर रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो डिस्टेंस कवर कर रहा है हाफ आवर में, यानी इसकी स्पीड फास्ट है, और जो वन आवर में कवर कर रहा है तो इसकी स्पीड स्लो है। And these two factor are combined together a new factor that is speed. दोनों फैक्टर कंबाइन होकर एक नया फैक्टर बनाते हैं जिसे स्पीड कहते हैं। स्पीड क्या है? Distance covered by an object in unit time is called speed. कोई भी ऑब्जेक्ट यूनिट टाइम में जितना डिस्टेंस कवर करता है वह स्पीड होती है। Speed equal distance out of time, यानी distance covered by an object in unit time is called speed. Speed equal distance by time. SI unit of the speed is metre per second. Speed की जो एसआई यूनिट होती है वह मीटर पर सेकेंड में होती है। वैसे हम मेजरमेंट तो किलोमीटर पर आवर में भी करते हैं, लेकिन एसआई यूनिट की बात करें तो स्पीड की SI unit metre per second होती है। देखिए यहाँ पर कुछ दिया गया है स्पीड डिफरेंट डिफरेंट एनिमल्स का। Speed of different animals are given in kilometre per hours. ये जो स्पीड दिया हुआ है यह किलोमीटर पर आवर में दिया है। जो स्नेल है, snail zero point zero five kilometre per hour की स्पीड से मूव करता है, यानी एक घंटे में यह zero point zero five kilometre जाता है। स्क्वायरल है, इसकी स्पीड ट्वेंटी है। मैन है, इनकी स्पीड थर्टी एट है। हॉर्स है, इसकी स्पीड सिक्सटी है। चीता की स्पीड one hundred fifteen kilometre per hour है, यानी यह वन आवर्स में वन हंड्रेड फिफ्टीन किलोमीटर जा सकता है। ब्लैक मार्लिन फिश की स्पीड one thirty kilometre per hour है एंड पेरिग्रीन फैल्कन की स्पीड three twenty kilometre per hour है। इन सब डेटा से हमें यह पता चल रहा है कि इसमें सबसे स्लो कम मोशन करने वाला स्नेल है, जिसकी स्पीड zero point zero five kilometre per hour है, और सबसे अधिक स्पीड पेरिग्रीन फैल्कन की है, जिसकी स्पीड three twenty kilometre per hour है, यानी ज़्यादा है।
Speed of a car is 50 kilometre per hours. इसका क्या मतलब है कि कार की जो स्पीड है वह वन आवर्स में 50 किलोमीटर कवर करती है। अगर किसी भी कार की स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है, इसका मतलब ये हुआ कि वन आवर्स में वह 50 किलोमीटर जाती है। आगे चलते हैं speedometer. It is a special meter used which is used to measure the speed of vehicle. Speedometer एक ऐसा स्पेशल मीटर है जो व्हीकल की स्पीड को मेजर करता है। और सेकंड है ओडोमीटर। ये odometer it is a special meter which is used to measure the total distance travel by vehicle in kilometre. Odometer भी एक ऐसा स्पेशल मीटर है जो व्हीकल में इंस्टॉल्ड होता है और वह ओडोमीटर हमें उस व्हीकल द्वारा जितना डिस्टेंस कवर होता है उस डिस्टेंस को बताता है कि वह व्हीकल कितना डिस्टेंस कवर किया है किलोमीटर में। दोनों meter, both meter are installed in vehicle. दोनों मीटर, ओडोमीटर और स्पीडोमीटर, दोनों व्हीकल में इंस्टॉल्ड होते हैं, लगे होते हैं। चलिए हम बात करते हैं कुछ प्रॉब्लम्स की जो इस स्पीड पर बेस्ड है। प्रॉब्लम वन है, a car takes twenty minutes to cover a distance of ten kilometre. एक कार है जो twenty minutes cover, twenty minutes time लेता है टेन किलोमीटर की स्पीड को कवर करने में। हमें कैलकुलेट करना है speed in kilometre per hour and metre per second दोनों में। तो टाइम दिया है ट्वेंटी मिनट्स, लेकिन जो टाइम होता है वह या तो मीटर पर सेकंड में होता है या सॉरी टाइम जो होता है या आवर में होगा या सेकंड में होगा। डिस्टेंस दिया है टेन किलोमीटर, distance ten kilometre है तो टेन किलोमीटर के साथ आवर का यूज होगा, इसलिए इस मिनट को हम आवर में चेंज कर लेते हैं। वन मिनट में, वन आवर्स में सिक्सटी मिनट्स होते हैं, तो ट्वेंटी मिनट्स को चेंज करना है आवर में, तो हम ट्वेंटी मिनट्स को सिक्सटी से डिवाइड कर देते हैं। टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, यानी one by three, one by three. देखिए यहाँ पर टाइम ट्वेंटी मिनट्स है, सिक्सटी से डिवाइड कर दिया गया, one by three hours time आ गया।
अब हम स्पीड निकालते हैं। Speed equal distance by time. Distance ten kilometre है और time one by three kilometre है, तो आ गया speed thirty kilometre per hour. Distance by time, distance ten kilometre, time one by three kilometre. इसका मतलब ये हुआ कि ten multiply three by one, ten three जा थर्टी किलोमीटर पर आवर हो गया। अब इसी थर्टी किलोमीटर पर आवर को हमें चेंज करना है मीटर पर सेकेंड में। मीटर पर सेकेंड में चेंज करने के लिए हम फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। अगर कोई भी स्पीड किलोमीटर पर आवर में दिया गया है और मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो थर्टी और फाइव बाई एटीन को हम सॉल्व कर लेते हैं। थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री फाइव जा थर्टी, सॉरी थ्री टेन जा थर्टी, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, ट्वेंटी फाइव बाई थ्री आया। अब इसको हम डिवाइड कर देते हैं, आ जाता है eight point three metre per second. अब हम फाइव बाई एटीन से फाइव बाई एटीन से हम क्यों मल्टीप्लाई करते हैं, देखिए थर्टी अगर किलोमीटर पर आवर में है तो वन किलोमीटर में वन थाउजेंड मीटर होता है, तो हम वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते हैं। और आवर्स में सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड होता है, इसलिए सिक्सटी इंटू सिक्सटी से डिवाइड कर देते हैं। तो zero zero cancel, zero zero cancel, two three जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, फाइव बाई थ्री सिक्स जा एटीन, फाइव बाई एटीन आया। यही हम थर्टी में फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। प्रॉब्लम टू है, the distance between New Delhi and Chandigarh is three hundred kilometre. New Delhi और चंडीगढ़ के बीच का जो डिस्टेंस है थ्री किलोमीटर है। If a bus start from New Delhi moves at a speed of sixty kilometre per hour, इसकी स्पीड सिक्सटी किलोमीटर पर आवर दी गई है। And how much time will it take to reach the Chandigarh, और न्यू दिल्ली से चंडीगढ़ पहुंचने में कितना टाइम लगेगा ये पूछ रहा है। तो डिस्टेंस दिया है three hundred kilometre, speed sixty kilometre per hour और टाइम मालूम करना है। Time equal distance by speed, तो time equal distance by speed होगा और डिस्टेंस दिया है थ्री हंड्रेड, स्पीड दिया है सिक्सटी, जीरो जीरो कैंसिल, सिक्स फाइव जा थर्टी, यानी फाइव आवर्स आ गया।
Problem 3, a train moving at a speed of 100 kilometre per hour takes 6 hours to reach its destination. एक ट्रेन है जो कि 100 किलोमीटर पर आवर्स की स्पीड से जा रही है, यानी इसकी स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर दी गई है एंड टाइम दिया हुआ है 6 आवर्स। कह रहा है how much distance is covered by a train from its origin to destination. How much distance is covered, कितना डिस्टेंस कवर करना है इसको। तो distance equal speed into time, speed 100 है और टाइम 6 है और टेन सिक्स जा सिक्स, हंड्रेड सिक्स जा सिक्स हंड्रेड किलोमीटर। देखते हैं uniform motion क्या है। Uniform motion, a body is said to be in uniform motion when it is moving along a straight line at a constant speed. अगर कोई ऑब्जेक्ट है, कोई बॉडी है, एक स्ट्रेट लाइन पर अगर एक कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रही है तो इस motion को हम uniform motion कहते हैं। कांस्टेंट motion का मतलब है कि जैसे अगर यह 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है तो यह 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से एक समान चाल से अपने स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट पर जाती है, तो यह uniform motion होगा। जैसे motion of a car in a straight road, अगर एक स्ट्रेट रोड है और कार मूव कर रही है तो इस motion को हम uniform motion कहते हैं। Non uniform motion, a body is said to be non uniform motion if its speed is varies while it is moving along a straight line. अगर कोई ऑब्जेक्ट एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर एक स्ट्रेट लाइन में motion कर रही है, स्टार्टिंग में उसकी, उसका जो स्पीड है 40 है, फिर इसके बाद 50 हो जाता है, फिर इसके बाद 30 हो जाता है, यानी कि इसका जो स्पीड है वह डिफरेंट डिफरेंट है, वेरीज है। पहले 40 था, फिर 50 हो गया, फिर 30 है। इसका मतलब ये हुआ कि वो बॉडी जो मूव कर रही है उसकी स्पीड वेरीज है, तो हम यह कह सकते हैं कि वह non-uniform motion कर रही है। जैसे speed of a car in traffic, अगर कोई कार एक स्पीड से जा रही है और बीच में ट्रैफिक आ गया, लोगों की भीड़ आ गई, तो उनकी स्पीड ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी, कम हो जाएगी। फिर यह motion कर रही है, motion कर रही है, अचानक मोड़ आ गया। अगर मोड़ आ गया तो यहाँ पर भी इसकी स्पीड स्लो हो जाती है, तो इसकी स्पीड चेंज हो रही है। तो ऐसे स्पीड को हम, ऐसे motion को हम non-uniform motion कहते हैं।
ओके।